जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Khaki Talk में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अनुज सिंह, लेकर आया हूं आपके लिए एक और इंफॉर्मेटिव वीडियो। UP POLICE CONSTABLE का एग्जाम आप दे चुके हैं और कट ऑफ की एक भी वीडियो आप नहीं छोड़ रहे हैं, सारी वीडियो आप देख रहे हैं। ठीक है, बहुत सारे जानकार लोग हैं, बहुत समझदार लोग हैं, वो अपने अपने जो ओपिनियन है वो अपने अपने चैनल्स पर, अपनी अपनी वीडियोस पर दे रहे हैं कि आपकी कट ऑफ कितने जाने वाली है, मेल की कितनी जाएगी, फीमेल की कितनी जाएगी, कैटेगरी वाइज भी बता रहे हैं। सब कुछ अलग-अलग चैनल पे अलग-अलग तरीके से बताई जा रही है। लेकिन सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन में जो आ गया है वो है स्टूडेंट कि अब उसे करना क्या चाहिए। तो यहाँ आपको एक बात समझनी है, आप अपना खुद से मूल्यांकन करिए, खुद से आप समझिए कि आपने कितना सही किया है, कितना गलत किया है, क्या-क्या आपसे चीज़ें गलत हुई हैं, क्या-क्या आपसे चीज़ें सही हुई हैं। इन सारी चीज़ों का मूल्यांकन करने के बाद आप एक निष्कर्ष पर निकलिए, निष्कर्ष पर जाइए कि क्या मुझे वास्तव में फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए या किसी और वैकेंसी के लिए ट्राई करना चाहिए। इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आप जो पिछले साल की वैकेंसी, क्योंकि बैक टू बैक दो तीन वैकेंसी आई थी पिछले लास्ट, अ, कुछ सालों में, तो आप उनकी कट ऑफ उठा के देखिए कि क्या-क्या उनका कट ऑफ रहा है, क्या-क्या उनका क्राइटेरिया रहा है, कैसे कैसे बच्चों को फिजिकल में बुलाया गया है और किन-किन तरीकों से इसकी प्रक्रिया पूरी कराई गई है। आपको एक मोटा-मोटा अंदाज़ा लग जाएगा। लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको भ्रमित नहीं होना है। अगर आपको लगता है कि आप बहुत नज़दीक हैं, आप बहुत, या मैं ये नहीं कहूँगा कि आपके लगने ना लगने से, आप कैसा भी हो, अगर आपने फॉर्म डाला है तो आपके मन में ये चीज़ें आ गई होंगी कि मुझे ये वर्दी पानी है, तो आप अपनी प्रक्रिया को रोकिए मत, बीच में डिस्टर्ब मत करिए। एक बात बिल्कुल यहाँ पर तय है कि आपकी जो ये प्रक्रिया है ये बहुत ही जल्दी क्लियर कराई जाएगी, बहुत ही जल्दी पूरी की जाएगी, क्योंकि कहीं ना कहीं जो दूसरी वैकेंसी है उसका भी नोटिफिकेशन जल्दी आने वाला है। एसएससी जीडी का आप देख रहे हैं कि अभी भर्ती प्रक्रिया चल रही है और दूसरी वैकेंसी का नोटिफिकेशन भी आ चुका है। तो ऐसे में आप भी बिल्कुल मेक श्योर हो जाइए कि ये वैकेंसी बहुत ही जल्द फिलअप कराई जाएगी, बहुत ही जल्द इसका सारा प्रोसेस कंप्लीट करा लिया जाएगा। इस संबंध में रोज एक नए आर्टिकल छपते हैं, महत्वपूर्ण चैनल भी हैं, वो भी अपने, अ, वक्तव्य, अपने ओपिनियन, अपने आर्टिकल निकाल रहे हैं और कहीं ना कहीं लगातार इंटरव्यूज भी हो रहे हैं जिसमें ये बताया जा रहा है कि आपका जो फिजिकल है वो बहुत ही जल्द कंडक्ट कराया जाएगा। इसको लेकर लेकिन सबसे पहले यहाँ बात आ जाती है कि आपकी आंसर की कब आएगी और आपका फिजिकल कब होगा।
तो इसे जानने के लिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं 2018 वाली वैकेंसी से। 2018 की जब वैकेंसी आई थी आपकी, तो बहुत ज़्यादा तो छः महीने में, छः महीने में ये वैकेंसी पूरी कर ली गई थी। कितने? छः महीने में ये वैकेंसी, क्योंकि आपका फिजिकल हुआ, फिजिकल सॉरी आपका डीवी हुआ, डीवी के तुरंत बाद 24 से 48 घंटे के अंदर बच्चों को फिजिकल के लिए बुला लिया गया। फिजिकल के बाद तुरंत उनका मेडिकल हुआ, मेडिकल के बाद तुरंत उनका जो है ज्वाइनिंग का डेट आ गया और वो ट्रेनिंग पर चले गए। बहुत जल्दी ये प्रक्रिया पूरी कर ली गई। सेम इसी तरह जब आप भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष का जब आप बयान सुनेंगे, उनके स्टेटमेंट सुनेंगे, तो वो सीधा सीधा बताते हैं कि इस वैकेंसी को हम बहुत ही जल्द पूरा कराने वाले हैं। अब बात बात आती है आंसर की की कि आपकी आंसर की कब आएगी। ये मान के चलिए कि आपकी इस सप्ताह नहीं तो अगले सप्ताह आंसर की आपकी रिलीज कर दी जाएगी। जब आंसर की रिलीज आपकी हो जाएगी, फिर इसके बाद आपसे पूछा जाएगा आपके जो डाउट्स हैं या जो क्वेश्चन गलत हुए हैं उन पर आपत्तियां ली जाएंगी। आपत्ति दर्ज कराने के बाद फिर एक रिवाइज आंसर की आएगी और सभी की कट ऑफ आ जाएगी सामने। और ये पूरी प्रक्रिया होने में max to max one month लगेगा। कितना लगेगा? वन मंथ आपका, मैक्सिमम वन मंथ आपका लगेगा, वन टू टू मंथ बस मैक्सिमम। अब फिर इसके बाद क्या होगा, आपका फिजिकल शुरू हो जाएगा। और फिजिकल जैसे ही शुरू होगा, ये समझ लीजिए कि 2018 में जब फिजिकल शुरू हुआ था, बच्चों को 50-50 के ग्रुप में दौड़ाया जाता था। कितना? 50-50 के ग्रुप में दौड़ाते थे एक एक बैच में। मैं अपने आंखों देखा हाल बता रहा हूँ, सुनी हुई बात नहीं है, किसी की बताई हुई बात नहीं है। इस 50 के बैच में मैंने 8, 9, 10, मैक्स टू मैक्स 12 बच्चों को पास होते हुए देखा है। इस 50 के बैच में 12 बच्चे। तो आपने रिटर्न के लिए जब इतनी मेहनत की, 6 महीने तो अभी आपने इंतज़ार कर लिया एग्ज़ाम होने के बाद, उससे पहले आपने कई साल इंतज़ार किए, लगातार आप अपनी पढ़ाई करते रहे, तो जब आपकी पढ़ाई हो गई, सब कुछ हो गया, तो आप अपना फिजिकल क्यों नहीं स्टार्ट कर रहे हैं? आप अपने फिजिकल की तैयारी शुरू करिए। समय आपके पास बिल्कुल नहीं है। किसी भी स्टेज में, किसी भी दिन अभी ये आंसर की आपकी आ जाएगी, सपोज that कल ही आए, क्योंकि ये सब एआई जनरेटेड होता है, इसमें ऐसा कुछ तो कुछ है नहीं, मैनुअल तो कुछ काम अब रहा नहीं, सारा काम सिस्टम कंप्यूटर वर्क हो गया है। हो सकता है आपकी कल परसों कभी भी आ जाए आंसर की, उसके बाद 3 दिन में आपकी आपत्ति दर्ज कराएंगे, एक सप्ताह में वो, फिर अगले सप्ताह में आपका फिजिकल चालू करा देंगे। आप कुछ नहीं कर सकते हैं। तो आप अपने फिजिकल की तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए और ये मान के चलिए कि आपका फिजिकल हर हालत में, हर हालत में आपका ये फिजिकल दिसंबर से चालू हो जाएगा। मैं मैक्स टू मैक्स टाइम आपको दे रहा हूँ, मैक्स टू मैक्स दिसंबर तक। जब आप पूरी तरीके से इस समय फ्री हैं, आपके पास कोई काम नहीं है, तो आप अपनी फिजिकल की तैयारियां शुरू करिए। आप अपने टाइमिंग को इम्प्रूव करिए, आप अपने स्टेमिना को इम्प्रूव करिए, आप अपनी रनिंग को इम्प्रूव करिए, हर तरीके से आप अपने आप को परफेक्ट बनाइए। क्योंकि मेरे पास भी बहुत सा ऐसा एक्सपीरियंस है जो मैंने देखा है कि बच्चे स्कोर बहुत अच्छा कर लेते हैं रिटर्न में, लेकिन जब फिजिकल आता है तो फिजिकल में वो आउट हो जाते हैं और वो फिजिकल उनको जीवन भर के लिए कष्ट देता है। मेरे साथ में बहुत से लोगों ने फिजिकल क्लियर नहीं किया, एग्ज़ाम तो क्लियर हो गया, आज भी वो घूम रहे हैं ऐसे ही। तो ये चीज़ें आपको तय करनी है। आप अपना स्वमूल्यांकन करिए, आप देख लीजिए कि मेरा स्कोर बन रहा है कि नहीं बन रहा है। अगर नहीं भी बन रहा है, आसपास भी पंद्रह से बीस नंबर पीछे हैं, पच्चीस नंबर, तीस नंबर पीछे हैं, आगे हैं, कोई दिक्कत नहीं। आप अपनी फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए। अब जब आपको वर्दी पानी है तो इसके लिए नहीं, किसी और एग्जाम के लिए आप तैयारी करेंगे। तो आप अपनी तैयारियों को इम्प्रूव रखिए और दिसंबर तक मान के चलिए आपका फिजिकल हो जाएगा। आंसर की आपकी मैक्स टू मैक्स एक महीने लगेंगे इसको पूरा होने में, अगले सप्ताह तक आपकी आंसर की आ जाएगी और दूसरी वैकेंसी भी आने वाली है यहाँ पर। इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। बहुत ज़्यादा अब आप चक्कर में ना पड़िए कि हमारी कट ऑफ क्या है, हमारी आंसर सीट कब आएगी, आंसर की कब आएगी। बहुत से लोग आपको बताएंगे, भ्रमित करेंगे, वैकेंसी डिले होगी, क्योंकि ये सब एक घटना घटना के तरीके से होता है, ये चलता रहता है, मसाला एक ना एक मिलता रहता है लोगों को और चीज़ें आती रहती हैं। तो लेकिन आपको कॉन्सेप्ट करना है क्या, आपको क्लियर करना है क्या, अपना एक लक्ष्य, अपनी एक सीट, ठीक है। तो अगर आपको इसमें कोई कंफ्यूजन हो रहा है, अगर मुझसे आप कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ बात करना चाहते हैं, तो बेशक मुझे कमेंट करिएगा, आपके लिए हमेशा अवेलेबल रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।